हेलो दोस्तों लाटो के कीचन में आप सब का स्वागत है तो चलिए आज मैं आप सब के लिए पुआ बनाने जा रहे हूं बहुत है स्पेसल बहुत ही स्वादेश्ट तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज आप इसे लाइक कीजिए और सेयर कीजिए धनिया चलिए दोस्तों आज मैं पुआ बनाने जा रहे हूं बहुत ही आसां तरिके से बहुत ही जदी बन जाता है तो देखिए हमने एक कोली बैदा लिये और आधा कोली चीनी लिये और थोड़ा सा बदाम काजू और किस्मिस है बदाम और किस्मिस को छोटे-छोटे टुपरो मे काट लिये हैं में मैदा रखती है अब इसमें हम चीनी डालेगे अब इसमें हम चीनी डालेगे अब जो यह काट रखे हैं बदाम किस्मिस इभी मिला देगा अब इसमें पानी डालेगे हैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे ज्यादा नहीं तेब अच्छी तरह से पूआ बद जाए यह देखिए इसमिला लेंगे ठोड़ा करना है ज्यादा गिला नहीं जल्दी बन जाता है अगर बच्चे को बड़े को किसी को भी खाना हो बीन सहाइगा मै बहुत ही जल्दी बन जाएगा चलिए अपिसे बनाना करते हैं ठाइन गरम हो चुका है अब इसमें हम मैदा डालेंगे देखिए हमने मेदा डाल दिये हैं और बहुत ही अच्छी तरह से बन रहा है देखिए थोड़ा भी नहीं इधर उधर हुआ है बहुत ही अच्छा है इसे फुला देर और लाल होने देते हैं इसके बाद बनके त्यार हो जाएगा देखिए यह त्यार हो चुका है आप हम इसे निकालेंगे चलिए इसे भी बनके त्यार है अगरी देशिपी आप को अच्छा लगा तो आप लाइक करे और शियर करे